नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanraj shorthand academy steno classes में। दोस्तों, आज की हमारी Dictation है तीज पर लोगों से रंगीन समुद्र सा नजर आता जयपुर, दिनांक 20 जुलाई 2020, गति 80 शब्द प्रति मिनट। Dictation स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। स्टार्ट। धरती और पहाड़ियाँ हरियाली की चादर ओढ़ लेती और नदी नालों में जल बहने लगता है विराम। सभी तीज का त्योहार मनाने में लग जाते हैं विराम। महाराजा प्रताप सिंह तीज के दिन तालकटोरा में नौकायन करते थे विराम। रंग बिरंगे लहरिया वस्त्र और आभूषण पहने महिलाएं और पगड़ी पहने लोगों का रंगीन समुद्र सा नजर आता था विराम। रियासती दौर में तीज पर तीन दिन की छुट्टी रहती थी। पुराने समय में तीज माता की सवारी जलेब चौक से हवा महल के सामने से निकलती थी विराम। हवा महल में महिलाएं सुरंग के रास्ते से पहुंचती और यहाँ के जाली झरोखों से तीज माता का दर्शन करती। दूसरे दिन तीज माता की सवारी घाट की गुनी पर निकलती विराम। आज़ादी के बाद तीज माता की सवारी छोटी चौपड़ से चौगान स्टेडियम होते हुए ताल कटोरा पर पहुंचने लगी है विराम। तीज माता के बारे में शास्त्रों में कहा गया है कि लंबी तपस्या के बाद माता पार्वती को भगवान शिव तीज के दिन ही मिले थे। तभी से तीज को सौभाग्यवती महिलाएं मंगल पर्व के रूप में मनाने लगी विराम। इस दिन युवतियां पार्वती का पूजन कर शिव जैसा योग्य वर प्राप्त करने की प्रार्थना करती है विराम। जनाना महलों में संगीत की महफिल सजती थी। अगस्त 1875 की तीज पर सवाई राम सिंह के नियंत्रण पर ग्वालियर महाराजा जयाजीराव सिंधिया जयपुर आए विराम। सिंधिया ने तीज पर घुड़सवारी की।
और वे सिटी पैलेस के छवि निवास महल में ठहरे। विराम। 1932 की तीज पर हनुमान का रास्ता के हलवाई रामनिवास गोपीचंद दही वाले ने आठ मण ढाई सौ सेर घेवर बनाकर सिटी पैलेस में भेजे। तीज माता की सवारी निकालने के पहले माता को सिटी पैलेस के जनानी महलों में रानियां सेविकाओं के संग रत्न जड़ित अलौकिक वेशभूषा से श्रृंगार कराती थी। विराम। रामनिवास बाग, रामबाग और घाट की गुनी के बागों से माता के लिए सुगंधित पुष्प आते थे। विराम। श्रवण के कृष्ण पक्ष की एकादशी पर शहर के मंदिरों में भगवान को सोने चांदी आदि के बने झूलों पर बिठाकर सावन के हिंडोले दिए जाते। विराम। दिवंगत राजमाता गायत्री देवी ने आत्मकथा में लिखा है कि उनकी पहली तीज पर सारा जयपुर रंग बिरंगी पगड़ी और सतरंगी पोशाकों में हिलोरे मारता नजर आ रहा था। विराम। झूला झूलते समय सुहागनें अपनी सखियों के कहने पर अपने पति का नाम नहीं लेती। विराम। पहले सावन में नवविवाहिता को ससुराल में रहने की इजाज़त नहीं थी, उसे पीहर भेज दिया जाता। विराम। शिव पुराण में शिवजी ने पहले सावन में पार्वती को पीहर भेजकर ब्रह्मचर्य व्रत धारण किया था। विराम। तीज के दिन बरसात नहीं आने पर लोग कहते, अजी आज तो लहरियो ही कोनी भीग्यो। विराम।
आशा करते हैं आप सभी को Dictation पसंद आई होगी। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।